JS education online channel पर मैं जितेंद्र सिंह आपका स्वागत करता हूँ। आज से हम एक नई क्लास शुरू कर रहे हैं जिसका मुख्य उद्देश्य है यूपी टी टीईटी यानी यू यूपी के अंदर जो टीईटी की परीक्षा होने वाली है उसे पास कराना, उसको क्वालिफाइड कराना। तो उसे पास करने के लिए, उसे क्वालिफाइड करने के लिए या किसी भी टेट एग्जाम को पास करने के लिए जो है हमें प्रत्येक जो टॉपिक है उस पर गहन अध्ययन करना, उसका गहन, उस पर गहन चर्चा करना, उससे संबंधित क्वेश्चनों पर चर्चा करना। तो हमारा जो तीन चीज़ें होंगी, सबसे पहले हम जो आपका जो सिलेबस होगा उसके अकॉर्डिंग जो है हम एक वन बाई वन करके एक एक टॉपिक पर गहन अध्ययन करेंगे। उससे मुख्य जो संबंधित टॉपिक है उस पर अलग से अध्ययन करेंगे। उसके अलावा जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन क्वेश्चनों का समय समय पर रिवीजन करेंगे। हम जो है इसके माध्यम से चाहते हैं कि आपका यूपी टेट जो आने वाले समय में यूपी टेट होने वाला है वो क्लियर हो जाए, क्योंकि किसी भी सफलता के लिए कोई शॉर्टकट नहीं होता। सफल होने के लिए जो है आपको कड़ी मेहनत करनी ही होगी। हम मिलकर कड़ी मेहनत करेंगे जिसके माध्यम से जो है हम ये टेट की परीक्षा पास कर सकते हैं। टेट की परीक्षा पास करना कोई इतना कठिन भी नहीं है। यदि आप दिल से चाहें, मेहनत करें तो आप इस परीक्षा को पास कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की हमारी पहली क्लास। पहली क्लास में आज का हमारा टॉपिक है वृद्धि और विकास। और वृद्धि और विकास में हमारा जो सबसे पहले हम वृद्धि पर चर्चा करने जा रहे हैं। वृद्धि क्या होती है, इंग्लिश में से ग्रोथ बोलते हैं। मानव वृद्धि से तात्पर्य उनके शरीर के बाह्य आंतरिक अंगों के आकार, भार एवं कार्य क्षमता में होने वाली वृद्धि से होता है, जो उसके गर्भ समय से परिपक्वता प्राप्त करने तक चलती रहती है। यानी कि जो मनुष्य का शरीर है, जो वृद्धि है वो शारीरिक पक्ष में होती है, केवल शरीर के जो बाह्य अंग हैं और जो आंतरिक अंग हैं तो उन अंगों के आकार में और भार में और कार्य क्षमता में जो परिवर्तन होता है उसे क्या क्या बोलते हैं, वृद्धि कहते हैं। और जो वृद्धि है हमारी वो गर्भधारण से लेकर परिपक्व अवस्था तक चलती है। परिपक्व अवस्था जो होती है हमारी 18 से 20 वर्ष तक की आयु तक मानी जाती है। तो ये जो है वृद्धि हमारी जो है शारीरिक पक्ष में जो उसके शारीरिक जो शारीरिक आंतरिक अंगों या बाह्य अंगों उनमें जो भी परिवर्तन होते हैं, उनमें जो भी उनमें बढ़ते हैं वो अंग, तो उसे वृद्धि बोलते हैं। और जो वृद्धि जो है हमारी गर्भधारण से लेकर परिपक्व अवस्था यानी 18 से 20 वर्ष की आयु तक चलती रहती है। इसके जो मुख्य मुख्य यहाँ पर पॉइंट हैं उन पर आप चाहें तो नज़र डाल सकते हैं। आ, ये एक विशेष आयु तक चलती है, यानी कि गर्भधारण से लेकर 18-20 वर्ष तक चलती है। शारीरिक परिवर्तन को प्रकट करती है। ये केवल जो है कि यहाँ पर केवल शब्द लिखा हो, ये केवल शारीरिक प्रकटन को जो है प्रकटन करती है, यानी केवल शरीर में जो परिवर्तन हो रहे हैं उनका प्रकटन करना ही वृद्धि है। वृद्धि जो है एक विकास का चरण है, यानी जो विकास है उसका एक छोटा जो है एक पॉइंट है, एक चरण है, मतलब एक स्टेप है विकास का वृद्धि।
वृद्धि में जो है ये आजीवन नहीं चलती, ये जो हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, ये आजीवन नहीं चलती, ये केवल जो है गर्भधारण से जो है परिपक्व अवस्था अवस्था चलती है। मात्रात्मक होती है, मात्रात्मक मतलब होता है इसमें जो है वृद्धि से आशय होता है उसकी उसकी मात्रा से सबको जांचना, मापना, यानी किसी भी चीज़ में कितनी जो है परिवर्तन हुआ है। मान लीजिए किसी बालक की वज़न चार के जी है था तो अब जो है उसका दस के जी हो गया है। इस तरीके से उसको मापना जो है मात्रात्मक होता है। ये मतलब कि जो उसकी संख्याओं में जो हम माप सकते हैं किसी चीज़ को, तो वो क्या हुआ, वृद्धि हुआ। वृद्धि की अगली विशेषता होती है ये जो है शारीरिक रूप से जो है अपना काम करती है। मुख्य मतलब शरीर में जो परिवर्तन होते हैं उस मुख्य रूप से शरीर में जो परिवर्तन होते हैं उसे वो जो है वृद्धि के क्षेत्र में आते हैं। वृद्धि एक संकुचित होती है, केवल शारीरिक उसमें काम करती है, मतलब शारीरिक पक्ष को ही देखती है वृद्धि। और ये परिणात्मक होती है, परिणात्मक परिवर्तन पर आधारित होती है। इसका मतलब ये है कि आकार, लंबाई, ऊंचाई, इनको मापने में जो जब मापा जाता है या इन इन पर जो इनका जो अध्ययन किया जाता है वो वृद्धि के अंतर्गत किया जाता है। और इसके अलावा जो है परिवर्तनों को देख, देखा तथा नापा दोनों जा सकता है। जो वृद्धि के अंतर्गत परिवर्तन हो रहे हैं उनको दोनों को देखा भी जा सकता है, मापा भी जा सकता है। मान लीजिए कोई बालक है तो बालक, हमने पहले स्पष्ट कर दिया, बालक या मनुष्य का जो शारीरिक पक्ष है, केवल शरीर जो है उसका शारीरिक जो पक्ष है, शारीरिक पक्ष में उसकी लंबाई यदि बढ़ रही है, लंबाई बढ़ती है तो लंबाई बढ़ती है तो उसे हम देख भी सकते हैं, देख भी सकते हैं और उसे नाप भी सकते हैं। तो जो देखा जाए और जो नापा जाए और जो केवल शारीरिक पक्ष में परिवर्तन हो तो वो क्या हुई, हमारी वृद्धि हुई। इसके बाद जो हमारा आता है विकास। अब विकास क्या है, विकास जो है ये जो है एक बहुत बड़ा क्षेत्र है। विकास में क्या होता है, ये जो है समय की दृष्टि से व्यक्ति में जो परिवर्तन दिखाई देते हैं वह क्या कहलाता है, विकास कहलाता है। मान लीजिए कोई मनुष्य है या कोई बालक है तो बालक का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगिक और चारित्रिक, इस सारे ही पक्षों का जो है यहाँ पर हम जो है परिवर्तन देखते हैं कि इसमें कितनी वृद्धि हो रही है, इसमें कितना विकास हो रहा है। तो इन सब का जो यहाँ पर इन सारे पक्षों का जो परिवर्तन देखा जाता है तो वो क्या कहलाता है, आपका विकास कहलाता है। विकास में क्या होता है, इस विकास के में जो है शरीर, शरीर का पक्ष देखा, शरीर में कितनी वृद्धि हुई, शरीर में कितने, कितनी वृद्धि हुई, कौन से क्षेत्र में क्या क्या विकास हुआ, तो ये भी विकास के अंतर्गत आएगा। उसके मानसिक विकास की भी यहाँ पर चर्चा होती है, उसके सामाजिक विकास की भी चर्चा होती है, संवेगात्मक विकास यानी उसके अंदर गुस्सा, रोना, डर क्या है, किस लेवल का है, उसका चरित्र निर्माण यानी जो नैतिकता है उसके अंदर, उसके अंदर जो भी उस, उसके अंदर अच्छी बातें हैं, गल, गल, गलत बातें हैं, तो वो सारे पक्ष क्या हुए, विकास के अंतर्गत आए। यानी कुल मिलाकर किसी बालक का, किसी बालक का शरीर के साथ साथ, शारीरिक के साथ साथ सभी पक्ष जो हैं वो मानसिक हों, मानसिक, सामाजिक और संवेगिक। सारे पक्षों का जो अब हम परिवर्तन या उसका जो विकास हो रहा है तो उसे देखते हैं तो वो क्या हुआ, विकास हुआ। यानी विकास जो हुआ एक जो है ब्रॉड चीज है। इस विकास के अंतर्गत ही छोटा सा भाग जो होता है वो वृद्धि का होता है, छोटा सा भाग वृद्धि का होता है जो हमारा शारीरिक रूप में देखते हैं हम। केवल जो शारीरिक रूप से हम देखते हैं वो वृद्धि है, इतना भाग हमारा क्या हुआ, ये वृद्धि हुई, और जो सारा भाग हुआ ये क्या हुआ, विकास हुआ। तो वृद्धि और विकास में जो है यही अंतर होता है मुख्य रूप से। और विकास को समझने के लिए इसके जो मुख्य पॉइंट उन पर थोड़ा यहाँ पर नजर डालते हैं। विकास गर्भधारण से मृत्यु तक चलता रहता रहने वाली प्रक्रिया है। यानी ये क्या होता है, बच्चे को जब गर्भधारण हो गया, बच्चे का यहाँ पर ये जन्म है, जन्म से पहले यहाँ पर गर्भधारण के समय से लेकर जब तक उसकी मृत्यु होती है, मृत्यु होती है तब तक ये प्रक्रिया चलती रहती है। यानी कि उसके किसी न किसी क्षेत्र में कोई ना कोई परिवर्तन आता रहता है। मान लीजिए उसकी जो शारीरिक ग्रोथ है तो वो तो गर्भधारण से लेकर परिपक्व अवस्था तक रुक जाएगी, यानी वो तो वृद्धि का क्षेत्र तो वहां पर रुक गया। लेकिन उसके अलावा जो है उसके मानसिक, उसके सामाजिक, उसके नैतिक, उसके चारित्रिक, ये सारे पक्ष जो का जो विकास है निरंतर चलता रहता है, जीवन भर चलता रहता है। जब तक वो मरता है तो जब तक कुछ ना कुछ उसके अंदर परिवर्तन होते रहते हैं, तो उसके किसी न किसी पक्ष में कुछ ना कुछ विकास, कुछ ना कुछ चेंजेस आते रहते हैं। तो वो क्या हुआ, विकास हुआ। तो विकास की जो सबसे डेवलपमेंट की जो सबसे मुख्य बात है वो है कि ये गर्भधारण से मृत्यु तक चलने वाली एक सतत प्रक्रिया है। इसके बाद जो है अगला आपका पॉइंट आता है, संपूर्ण पक्षों के परिवर्तन को संयुक्त रूप से परिवर्तित करता है। यानी सारे पक्ष जो हैं बालक के सारे पक्ष, यानी सारे पक्ष शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक, सामाजिक, यानी जितने भी पक्ष होते हैं बालक के, जितने भी उस एंगल से हम देख सकते हैं, जितने भी पक्षों को उस किसी बालक के होते हैं, तो उन सभी पक्षों में जो परिवर्तन होता है उसे संयुक्त रूप से परिवर्तित होता है, तो उसे क्या कहते हैं हम, विकास कहते हैं। यानी सभी पक्षों में कुछ ना कुछ परिवर्तन हो रहा है तो वो क्या हुआ, विकास हुआ। इसके अलावा जो आपका आता है गुणात्मक और परिणात्मक। अब परिमाणात्मक में तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, परिमाणात्मक में जो है आपके आता है कि किसी बालक का आकार, लंबाई, भार इत्यादि को क्या बोले, जो जिस चीज़ को हम नाप सकते हैं, जिसे हम माप सकते हैं, जिसे हम देख सकते हैं, वो क्या हुआ आपका परिमाणात्मक पक्ष हुआ। लेकिन गुणात्मक में क्या होता है, गुणात्मक में मान लीजिए किसी का कोई गुण है, कोई कितना ईमानदार है, ईमानदार है, कौन कितना होशियार है, कौन कितना मतलब अच्छा है, कौन कितना बुरा है, तो ये क्या हुआ, उसके गुण हुए। तो गुणों का और परिणाम परिणामों का मतलब परिमाणात्मक पक्षों की जो अभिव्यक्ति है, जैसे कार्य कुशलता, कार्य क्षमता, कार्य व्यवहार में सुधार इत्यादि क्या है, सब ये विकास है। यानी इन सभी में जो परिवर्तन होता है वो क्या आता है, आपके विकास के अंतर्गत आता है कि कितना परिवर्तन हुआ, कितना परिवर्तन हो रहा है, ये सब चीज़ क्या हुआ, डेवलपमेंट में आती है कि पहले जो किसी की कार्य करने की क्षमता, कार्य करने की कुशलता कम थी, उसके बाद कुछ अधिक हो गई, उसके बाद अधिक और अधिक हो गई, उसके बाद जो है वो उस कार्य में क्या हो गया, निपुण हो गया। तो ये क्या हुआ आपका जो है आपका विकास हुआ, यानी आपका जो डेवलपमेंट हुआ। तो डेवलपमेंट की जो ये प्रक्रिया है इसमें जो है गुणात्मक और परिणात्मक, यानी उसके गुणों का और उसका जो जो भी जो हम माप सकते हैं उन दोनों पक्षों का जो है हम वहाँ पर हम देखते हैं कि क्या परिवर्तन हो रहा है, तो वो क्या होगा, विकास के अंतर्गत आएगा। विकास में वृद्धि भी सम्मिलित होती है, जैसे कि वहाँ पर हमने देखा था विकास में क्या है, यहाँ पर ये पॉइंट विकास जो है एक होल पार्ट है, इसमें क्या होता है, वृद्धि भी सम्मिलित होती है। जैसे कि अभी हमने चर्चा की थी कि विकास क्या है हमारा, हमारा जो है शारीरिक, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, सांवेगिक, चारित्रिक, नैतिक, मतलब जितने भी सारे पक्ष होते हैं मनुष्य के, जितने भी सारे पक्ष हैं, ये क्या है, विकास है। लेकिन इसमें क्या है, वृद्धि क्या है, केवल शारीरिक पक्ष है। तो ये क्या हुआ, विकास का एक छोटा हिस्सा हुआ, और विकास क्या हुआ, ये सारा सारी चीजें क्या हुई, विकास हुई। तो यहाँ पर हम ये पॉइंट भी यही दर्शाता है कि विकास में जो है वृद्धि सम्मिलित होती है, मतलब पूरे इस विकास में वृद्धि सम्मिलित होती है कि वृद्धि जो है शरीर में होती है और शरीर जो है विकास के पक्षों में ही आता है। अगला पॉइंट हम यहाँ पर क्लियर करने की कोशिश करेंगे, विकास से आशय आशय परिणाम परिमाणात्मक के साथ साथ गुणात्मक परिवर्तन भी है, ये हम चर्चा कर चुके हैं। विकास से आशय शरीर के विभिन्न शारीरिक, मानसिक, व्यावहारिक, मतलब सारे जो जितने पक्ष हैं उनका संगठित जो विकास है, मतलब जो परिवर्तन है वो विकास है। विकास को मापना कठिन है, विकास को मापना कठिन है, बल्कि हम उसका अवलोकन कर सकते हैं। मान लीजिए किसी की लंबाई को, चौड़ाई को, ऊंचाई को, यानी वृद्धि को तो हम माप सकते हैं कि कितना लंबा है कितना छोटा है, लेकिन किसी की ईमानदारी को, किसी की मतलब अच्छाई को, किसी की बुराई को हम नहीं माप सकते। केवल उसका क्या कर सकते हैं, हम अवलोकन कर सकते हैं, ना कि उसे हम नाप के बता सकते हैं कि ये जो है दो नंबर का बेईमान है या चार नंबर का होशियार है या तीन नंबर का अच्छा है, तो उसे हम माप नहीं सकते, यानी विकास को हम माप नहीं सकते, केवल उसका अवलोकन कर सकते हैं। ये मुख्य पॉइंट है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। परिवर्तनों को अनुभव किया जा सकता है, अनुभव किया जा सकता है, इसे नापा नहीं जा सकता। ये ऊपर वाली बात आपकी फिर से रिपीट हुई। विकास का अर्थ व्यापक है, विकास का अर्थ क्या होता है? व्यापक होता है, यानी ये व्यापक ये सारे पक्षों में हो रहा है बालक के मनुष्य के, तो ये व्यापक होगा, यानी ये ब्रॉड क्षेत्र है इसका। और विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, यानी गर्भधारण से लेकर मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। तो वृद्धि क्या हुआ हमारा? जो वृद्धि हुई वो हुई हमारे शारीरिक पक्षों में केवल जो परिवर्तन है वो वृद्धि हुई, और विकास जो हुआ हमारा, जो सभी पक्षों में जो परिवर्तन होता है, जो गर्भधारण से लेकर मृत्यु तक चलता है, वो क्या होता है? विकास होता है। इस विकास और अभिवृद्धि को समझने के लिए यहाँ पर जो, यहाँ पर मैंने थोड़ा दो तीन मुख्य मुख्य बातें आपको एक समझाने की कोशिश करते हैं। पहला पॉइंट है, अभिवृद्धि विशेष आयु तक चलती है, ये विशेष आयु तक चलती है। अब विशेष आयु तक चलने वाली प्रक्रिया नहीं, गर्भ धारण से लेकर, गर्भ धारण से लेकर ये जो है आपकी 18 या 20 वर्ष तक चलती है, यानी केवल शारीरिक पक्ष का विकास ही होता है इसमें, तो इसलिए विशेष समय तक चलती है। ये जो है आपका विकास जो है गर्भधारण से मृत्यु तक चलने वाली एक प्रक्रिया है, यानी ये जब तक मनुष्य मरता है जब तक चलती है। इसके अलावा जो आपका दूसरा पॉइंट है, वृद्धि विकास का एक चरण है, यानी वृद्धि जो है विकास का एक चरण है, यानी विकास के अंतर्गत एक चरण है, छोटा सा हिस्सा है, लेकिन विकास में वृद्धि सम्मिलित है। जैसे कि मैंने बताया था आपको कि विकास के अंदर जो है वृद्धि एक छोटी सी चीज है, लेकिन ये जो है वृद्धि जो है विकास का एक छोटा चरण है। ये वृद्धि हो गई, लेकिन पूरा जो हुआ ये विकास हुआ, ये विकास है आपका, और ये जो हुआ आपकी वृद्धि हो गई, एक छोटा सा बड़ा शारीरिक पक्ष जो आपका एक, ये आपकी वृद्धि से संबंधित है। अब आपका आता है नंबर तीन, अभिवृद्धि में परिवर्तन को देखा जा सकता है और मापा जा सकता है, लेकिन विकास में होने वाले परिवर्तन को, जो विकास में परिवर्तन होता है, जो जन्म से लेकर अब गर्भावस्था से लेकर जो मृत्यु तक चलता है, उसे केवल अनुभूत किया जा सकता है, आकलन, उसका आकलन किया जाता है, उसे मापा नहीं जा सकता। इसके अलावा जो आपका आता है अगला पॉइंट नंबर चार, अभिवृद्धि मुख्यतः शारीरिक परिवर्तनों का जो है प्रकटन है। जो शरीर के अंदर जो परिवर्तन हो रहे हैं, केवल आपके जो अंग बढ़ रहे हैं शरीर के, आपके शरीर के अंगों में जो परिवर्तन हो उस उसको दिखाती है वृद्धि जो है। लेकिन विकास जो है सभी पक्षों का प्रकटन करता है, सभी पक्षों के परिवर्तन का संयुक्त रूप से जो परिवर्तन होता है विकास में, सामाजिक, मानसिक, नैतिक, सांवेगिक, शारीरिक, यानी सभी पक्षों का जो एक सामूहिक, एक संयुक्त परिवर्तन होता है, वो क्या होता है आपका विकास होता है। और इसका जो अगला पॉइंट आपका आता है वो है आपका नंबर पाँच, अभिवृद्धि केवल उन्हीं घटकों की होती है जो बालक में जन्म के समय विद्यमान होते हैं। यानी किसी बालक में कोई घटक ऐसा है जो जन्म से है तो उसके अंदर तो वृद्धि हो सकती है। मान लीजिए किसी बालक के अंदर कोई बच्चा है तो वो शरीर के अंदर अगर उसके अंदर कोई अंग है तो उसी की वृद्धि होगी, ना कि किसी अन्य चीज़ की वृद्धि हो जाएगी। लेकिन विकास में ऐसा कुछ नहीं है। विकास में क्या है, मान लीजिए कोई बालक जन्म के समय पर जो है तीन चार वर्ष की आयु में जो है उसके अंदर कोई चीज़ नहीं है, लेकिन वो धीरे धीरे अपने पर्यावरण से, अपने आसपास समाज से या किसी और प्रक्रिया से, विद्यालय से जो है वो चीज़ अपने अंदर डेवलप कर सकता है। तो इस तरीके से विकास एक ब्रॉड क्षेत्र और अभिवृद्धि या वृद्धि एक छोटा रूप है विकास का, यानी विकास का एक छोटी सी एक हिस्सा जो है वृद्धि है। तो आज के इस टॉपिक में हमने चर्चा की वृद्धि और विकास की। विकास और वृद्धि से संबंधित एक या दो क्वेश्चन हमेशा टेट सी टेट में पूछे जाते हैं, जबकि सुपर टेट में भी इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं हम आने वाली कक्षा में इस पर डिस्कस करेंगे और प्रतिदिन हम अब लगभग एक टॉपिक पर एक चर्चा करेंगे विस्तृत रूप से, और उस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। हमारा मुख्य उद्देश्य है यूपी टेट और यूपी टेट के बाद सुपर टेट आपको पास कराना, उसमें सफलता दिलाना। तो हम मिलकर ये मेहनत करेंगे। मैं फिर से कहूँगा, कोई भी शॉर्टकट नहीं है सफलता प्राप्त करने का, आपको मेहनत करनी होगी और ये मेहनत मैं आपके साथ करूँगा। आप मेरा साथ दीजिए। मेरे, मेरा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए ये वीडियो लाइक और शेयर कीजिए, ताकि हम जैसे जो भी हम बेरोजगार व्यक्ति हैं, हम सब मिलकर एक रोजगार की भी तलाश कर सकें और अपने ज्ञान को भी बढ़ा सकें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार।